ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शुभ्रा भट्टाचार्य। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने नगरीय निकाय चुनाव के लिए कार्यक्रम घोषित किए। दस जिलों के पंद्रह शहरों में निकाय चुनाव और सोलह शहरों के सत्रह वार्डो में उपचुनाव के लिए बीस दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को और चार महीने बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा अपना अंशदान जारी नहीं करने के कारण केन्द्र सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवंटित राशि को वापस लिया। और मुख्यमंत्री ने जगदलपुर में आदिवासियों की बेहतरी के लिए चिराग परियोजना का शुभारंभ किया। चौदह जिलों में इसे लागू किया जाएगा। अब समाचार विस्तार से। छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने नगरीय निकाय चुनाव के कार्यक्रम घोषित कर दिए हैं। प्रदेश के दस जिलों के पंद्रह शहरों में निकाय चुनाव के लिए मतदान बीस दिसंबर को होगा। इसी दिन सोलह शहरों के सत्रह वार्डो में भी उपचुनाव कराए जाएंगे। संबंधित जिला प्रशासन चुनाव की अधिसूचना सत्ताईस नवंबर को जारी करेंगे और इसी दिन से नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। तीन दिसंबर तक नामांकन भरे जा सकते हैं। छह दिसंबर तक नामांकन वापसी के बाद चुनाव चिन्ह का वितरण होगा। तेईस दिसंबर को मतगणना के बाद चुनाव परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। इस बार भी चुनाव बैलेट पेपर से होंगे। चुनाव में नोटा का प्रावधान भी रहेगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त ठाकुर रामसिंह ने आज रायपुर में एक पत्रकारवार्ता में बताया कि चुनाव वाले शहरों और वार्डो में तत्काल प्रभाव से आचार संहिता लागू हो गई है। उन्होंने बताया कि चार नगर निगम, पांच नगर पालिका, चार नगर पंचायत के अलावा सत्रह वार्डो में उपचुनाव होंगे। चुनाव के लिए एक हजार मतदान केन्द्र बनाए जाएंगे। वहीं उपचुनाव के लिए सैंतीस केन्द्र निर्धारित किए गए हैं। नगर पालिकाओं के चुनाव में इस बार सात लाख अठहत्तर हजार चार सौ बीस मतदाता और उपचुनाव में छब्बीस हजार आठ सौ छियानवे मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। आयोग द्वारा मतदाताओं के लिए फोटोयुक्त निर्वाचक नामावली तैयार की गई है। इस बार भी उम्मीदवार अपना नामांकन ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने और मतदाताओं को प्रेरित करने के उद्देश्य से आयोग द्वारा इस बार जागव वोटर जाबो कार्यक्रम चलाया गया। आयोग द्वारा जारी निर्देश के अनुसार उम्मीदवारों को नाम निर्देशन पत्र दाखिल करने से लेकर मतगणना तक कोविड गाइडलाइन का कड़ाई से पालन करना होगा। उन्हें मतदान केन्द्रों में सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाईजर और मास्क की व्यवस्था रखनी होगी। उल्लेखनीय है कि चार नगर पालिक निगमों बीरगांव, भिलाई, भिलाई चरौदा और रिसाली, पांच नगर पालिका परिषदों सारंगढ़, बैकुंठपुर, शिवपुर चरचा, जामुल, खैरागढ़ और छह नगर पंचायतों प्रेमनगर, मारो, नरहरपुर, कोंटा, भैरमगढ़ और भोपालपट्टनम में चुनाव होने हैं।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को और चार महीने बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने आज नई दिल्ली में पत्रकारों से चर्चा करते हुए बताया कि योजना के पांचवें चरण में इसे मार्च 2022 तक बढ़ाने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि इस चरण के अंतर्गत खाद्यान्नों पर अतिरिक्त सब्सिडी के तौर पर तिरपन हजार तीन सौ चवालीस करोड़ रुपये खर्च होने का अनुमान है। श्री ठाकुर ने बताया कि तीनों कृषि कानूनों को निरस्त करने की औपचारिकताएं पूरी कर ली गई हैं। संसद के आगामी शीतकालीन सत्र में इन तीनों कानूनों को निरस्त कराना सरकार की प्राथमिकता है। केंद्र सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष के लिए छत्तीसगढ़ को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवंटित राशि को वापस ले लिया है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा छत्तीसगढ़ सरकार को लिखे गए पत्र में स्पष्ट किया गया है कि बार बार किए गए अनुरोधों और दिशा निर्देशों के बावजूद राज्य सरकार ने वर्ष 2019 से अब तक इस योजना के तहत अपने अंशदान की राशि को जारी नहीं किया है। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत केंद्र सरकार साठ प्रतिशत राशि देती है और राज्य सरकार को चालीस प्रतिशत राशि वहन करनी होती है। पत्र में यह भी कहा गया है कि इस योजना के क्रियान्वयन के लिए निर्धारित विभिन्न मापदंड जैसे नए आवासों का पंजीकरण, लाभार्थियों को आवासों का आवंटन और पिछले आवंटित आवासों को पूर्ण करने जैसे मापदंडों के मामले में छत्तीसगढ़ सरकार ने संतोषजनक प्रदर्शन नहीं किया है। इसे दृष्टिगत रखते हुए केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ को इस वित्तीय वर्ष के लिए आवंटित करीब सात लाख बयासी हजार आवासों के लक्ष्य को तत्काल प्रभाव से वापस ले लिया है। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के अंतर्गत तीन लाख इकसठ हजार मकान निर्माण के प्रस्ताव पारित कर दिए हैं। नई दिल्ली में कल आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा की अध्यक्षता में केंद्रीय मंजूरी और निगरानी समिति की छप्पनवीं बैठक में इन प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। इसके साथ ही इस योजना के अंतर्गत एक करोड़ चौदह लाख मकानों के निर्माण की मंजूरी दी जा चुकी है। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने राज्य सरकारों को कर हस्तांतरण की दो किस्तों के रूप में पंचानवे हजार बयासी करोड़ रुपये की राशि जारी कर दी है। छत्तीसगढ़ को अपने हिस्से के रूप में तीन हजार दो सौ उनतालीस करोड़ चौवन लाख रुपये मिलेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा बीते पंद्रह नवंबर को मुख्यमंत्रियों, वित्त मंत्रियों और उप राज्यपालों के साथ हुई एक वर्चुअल बैठक के बाद ये राशि जारी की गई है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
Chhattisgarh की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज जगदलपुर में आदिवासी क्षेत्रों के लिए चिराग परियोजना का शुभारंभ किया। इस योजना का उद्देश्य किसानों की आमदनी के अवसरों को बढ़ाना और गांवों में पौष्टिक भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित करना है। इसे बस्तर, बीजापुर, दंतेवाड़ा, कांकेर, कोंडागांव, नारायणपुर, सुकमा, मुंगेली, बलौदाबाजार, बलरामपुर, जशपुर, कोरिया, सूरजपुर और सरगुजा जिलों के आदिवासी विकासखंडों में लागू किया जाएगा। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने शासकीय महिला पॉलीटेक्निक धरमपुरा का नामकरण धरमू माहरा और बस्तर हाई स्कूल का नामकरण जगतू माहरा के नाम पर करने की घोषणा की। वहीं मुख्यमंत्री ने आज जगदलपुर में आस्था निकुंज सियान वाटिका में वृद्धजनों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने वृद्धाश्रम में फिजियोथेरेपी केन्द्र का शुभारंभ किया। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने अपने बस्तर प्रवास के दौरान धरमपुरा में शासकीय पॉलीटेक्निक कॉलेज परिसर में निर्मित नए कार्यालय, स्मार्ट क्लास और स्मार्ट लैब का भी शुभारंभ किया। वहीं मुख्यमंत्री ने नवनिर्मित Indravati working women transit hostel के गृह प्रवेश कार्यक्रम में हिस्सा लेकर महिलाओं को उनके कमरों की चाबियां सौंपी। मुख्यमंत्री ने बस्तर को वेलनेस टूरिज्म की सुविधा मुहैया कराने थिंक बिज स्टार्टअप सेंटर का शुभारंभ भी किया। इस सेंटर के माध्यम से बस्तर अंचल में सभी प्रमुख पर्यटन स्थलों में पर्यटकों को योग, प्राणायाम, ध्यान, आयुर्वेदिक और प्राकृतिक उपचार तथा नेचर हीलिंग की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक एक सौ अट्ठारह करोड़ अड़तालीस लाख से अधिक कोविड टीके लगाए गए हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में कोरोना से बचाव के लिए अब तक दो करोड़ अंठावन लाख तेईस हजार से अधिक लोगों को कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। इनमें सत्यासी प्रतिशत लोगों को पहला टीका और पैंतालीस फीसदी लोगों को दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। एक करोड़ सत्तर लाख नौ हजार से अधिक लोगों को पहला टीका और अट्ठासी लाख चौदह हजार से अधिक लोग टीके की दोनों खुराक लगवा चुके हैं। इस बीच राज्य में कल कोरोना संक्रमण के उनतालीस नए मामले सामने आए। वर्तमान में तीन सौ पच्चीस मरीजों का प्रदेश के विभिन्न अस्पतालों या होम आइसोलेशन में इलाज चल रहा है। इधर प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए महिला और बाल विकास मंत्री अनिला भेंडिया ने आज रायपुर से बालोद जिले के डोंडीलोहारा सामुदायिक स्वास्थ्य केन्द्र के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर, पीपीई किट सहित लगभग साढ़े सात लाख रूपये के चिकित्सा उपकरणों को रवाना किया। कवर्धा हिंसा की न्यायिक जांच की मांग को लेकर भारतीय जनता पार्टी के सांसदों और विधायकों ने आज रायपुर में मुख्यमंत्री निवास घेरने का प्रयास किया। भाजपा नेता पार्टी कार्यालय एकात्म परिसर से रैली की शक्ल में मुख्यमंत्री निवास के लिए निकले, जिन्हें पुलिस ने सिविल लाइन के पास ही बैरिकेड्स लगाकर रोक दिया। नेताओं ने वहीं धरना प्रदर्शन कर इस मामले की न्यायिक जांच की मांग की। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि कवर्धा हिंसा को लेकर लोगों में काफी आक्रोश है। छत्तीसगढ़ में ऐसे हालात कभी नहीं बने जो आज हैं। वहीं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने मांग की कि राज्य सरकार कवर्धा हिंसा की न्यायिक जांच का आदेश जारी करे और भाजपा नेताओं के खिलाफ दर्ज एफआईआर वापस ले।
कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे ने केन्द्र सरकार से छत्तीसगढ़ की मांग के अनुरूप रासायनिक खाद की उपलब्धता सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। उन्होंने केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया के साथ हुई एक वर्चुअल बैठक में राज्य को इसी महीने डीएपी खाद की दो रैक और एनपीके खाद की एक रैक तत्काल उपलब्ध कराने की अपील की। इस पर केंद्रीय मंत्री ने छत्तीसगढ़ को मांग के अनुरूप रासायनिक उर्वरक उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया है। उन्होंने जैविक खाद का उत्पादन और इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों की सराहना भी की। राजधानी रायपुर के महादेवघाट में प्रदूषण की वजह से खारून नदी के जल में पिछले एक दो दिनों से झाग देखा जा रहा है। पर्यावरण संरक्षण मंडल के अनुसार जांच में खारून नदी के जल की गुणवत्ता भारतीय मानकों के अंतर्गत सी श्रेणी की पाई गई है। इसके अनुसार खारून नदी का जल परंपरागत उपचार के दौरान पीने योग्य है। पर्यावरण संरक्षण मंडल के विशेषज्ञों ने बताया कि खारून नदी के जल को स्वच्छ बनाने के लिए रायपुर नगर निगम के अमृत मिशन के अंतर्गत चंदनडीह और निमोरा में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट का निर्माण किया जा रहा है। भाटागांव में स्थापित संयंत्र में पिछले महीने से काम शुरू हो गया है। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। माओवाद प्रभावित इकसठ परिवारों के लिए कोंडागांव में आवास बनाए जाएंगे। उद्योग विभाग ने राजीव गांधी आश्रय योजना के अंतर्गत भिलाई के पात्र नागरिकों को पट्टा प्रदान करने, जमीन हस्तांतरित के लिए सहमति दे दी है। जांजगीर चांपा जिले के नरियारा गांव में शराब दुकान के गार्ड की हत्या के विरोध में ग्रामीणों द्वारा किया जा रहा चक्काजाम आज भी जारी रहा। इससे बिलासपुर शिवरीनारायण अकलतरा मार्ग पर आवाजाही प्रभावित हुई। और सुकमा जिले के दोरनापाल थाना क्षेत्र में पुलिस ने एक वाहन से सौ किलो गांजा जब्त किया है। जब्त गांजे की कीमत करीब दस लाख रुपए बताई जा रही है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। छत्तीसगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग ने नगरीय निकाय चुनाव के लिए कार्यक्रम घोषित किए। दस जिलों के पंद्रह शहरों में निकाय चुनाव और सोलह शहरों के सत्रह वार्डो में उपचुनाव के लिए बीस दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को और चार महीने बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा अपना अंशदान जारी नहीं करने के कारण केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवंटित राशि को वापस लिया। और मुख्यमंत्री ने जगदलपुर में आदिवासियों की बेहतरी के लिए चिराग परियोजना का शुभारंभ किया। चौदह जिलों में इसे लागू किया जाएगा। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।